हेलो दोस्तों, जय माता की राधे राधे आप सभी को। तो आप सभी डेली रूटीन ब्लॉग वीडियो काफ़ी देखे होंगे, लेकिन आज मैं अपने मंदिर की पूरी सफाई और एक साथ सभी भगवान जी का स्नान का वीडियो आप सबके लिए लेके आई हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। एक साथ में स्नान कराना सभी भगवान जी का, यानी छोटी बड़ी विग्रह का बहुत ही बड़ा टफ होता है, यानी कि बहुत टाइम जाता है और बहुत मेहनत होता है। यानी पूरा दिन आज मेरा चला गया, क्योंकि आज मैं श्रृंगार भी की हूँ और ये है अन्नपूर्णा माता का चावल, इसमें मैं रखती हूँ। आठ दिन में चावल बदली करती हूँ। अगर आपके भी घर में अन्न धन की कमी हो तो अन्नपूर्णा माता का एक छोटा सा विग्रह लाके और उनको भी एक चावल में विराजमान के रखे, कोई भी अन्न में रखे, अपने किचन में भी रख सकते हैं, भंडार घर में भी रख सकते हैं, मंदिर घर में रख सकते हैं। तो सभी छोटे वाले भगवान जी को मैं स्नान करने के लिए लेके गई हूँ और अब मैं बड़ी वाली विग्रह जी का सभी का पोशाकें निकाल रही हूँ, क्योंकि इनको भी मैं लेके चलूँगी अभी। माने बड़े वाले जो मेरे राधा कृष्णा है, ये कभी भी मंदिर में ही स्नान करेंगे और उसके बाद बाकी जितना विग्रह है मैं सबको किचन में ले जाके अच्छे से स्नान कराती हूँ, क्योंकि जैसा कि मैं कई वीडियो में बताई हूँ, उनके ऊपर मैं कुछ ना कुछ लगा के ही करती हूँ। और यहाँ पे मैं भस्म और दही मिक्स करके लगा रही हूँ। ये भस्म में थोड़ा सा सुगंध रहता है और ये पता नहीं क्यों ना ये भस्म लगाने से जैसे कि पीताम्बरी जैसा चमक आए या फिर कोई दही के जैसा चमक आए वैसा होता है। तो इसके लिए मैं ये भी लगा के नहला देती हूँ। तो सभी को पहले मैं पोत के बैठा दी हूँ, फिर सुंदर सा इनका फेशियल ब्लीच करके और लेके आ गए हैं और बड़े ही सुंदर लग रहे हैं, एकदम चकाचक लग रहे हैं, एकदम साफ। तो ये टेबल को अच्छे से मैं क्लीन करके सभी को मैं स्नान करके यहीं पे बैठाती जाऊंगी। अब मैं माता रानी को नहला रही हूँ। इनको मैं पहले भस्म लगा दी थी, फिर ढेर सारा दही का इनको लेप के जैसे लगा के पाँच मिनट छोड़ दी थी। फिर उसके बाद रगड़ रगड़ के इनको अच्छे से नहलाई। जैसा कि मैं कई वीडियो में बोली हूँ, जब मैं कोई भी भगवान जी को स्नान कराती हूँ तो उनको मैं एक रिक्वेस्ट करती हूँ, यानी कि हाँ प्रार्थना करती हूँ कि आप थोड़े टाइम के लिए विग्रह से निकल के मंदिर में बैठ जाएं, जिससे कि आपको तकलीफ ना हो। तो देखिए मेरी माता रानी भी नहा के आ गई हैं और ये भी एकदम गोरी गोरी लग रही हैं, देखिए बहुत सुंदर लग रही हैं अभी। जब मैं स्नान करा लेती हूँ ना तो मुझे श्रृंगार जैसा भाव आता है, इतने सुंदर लगते हैं भगवान जी। फिर अब मैं मंदिर का क्लीन करूँगी और बहुत सारे इसमें ना वो हो जाते हैं, हम लोग दीपक वगैरह लगाते हैं और जो कपूर का सबसे ज़्यादा उड़ता है तो इसके लिए ये सब पूरा रगड़ के साफ़ करना पड़ता है। और ये मेरे मंदिर का जो डीको पेंट आता है वही ऊपर से कोटिंग, तो बहुत अच्छे से आराम से हल्का साबुन पानी लगा के साफ़ करेंगे ना तो साफ़ हो जाता है। और बीच बीच में मैं जो पानी ली हूँ इसको बदली कर रही हूँ, इतना ज़्यादा आप सबको वीडियो में नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, इसके लिए मैं चेंज कर करके कर रही हूँ। भगवान जी का जब मैं फ़ोटो पोंछ रही थी ना तब मैं चेंज की थी। और इस टाइम पे देखिए कितना गंदा काला पानी हो चुका है। और ये घंटी भी मैंने साफ़ कर दी हूँ। और इसी तरह से पूरा मंदिर का क्लीन होता है, यानी कि मैं सुबह से लगी थी और आज ही के दिन मैंने श्रृंगार की थी तो मैं आठ बजे तक आ, मतलब मेरा पूरा टोटल हुआ था।
और एकदम फास्ट फॉरवर्ड जैसा आप सबको दिखा रही हूँ, वैसा फास्ट फॉरवर्ड नहीं हो रहा है, लेकिन मैं फास्ट फास्ट कर रही हूँ। आज मैं एक क्वेश्चन का आंसर दे रही हूँ कि बहुत सारे जन के मन में ये रहता है कि हम लड्डू गोपाल का सेवा करना चाहते हैं, उनको लाना चाहते हैं, लेकिन जो अन्न का भोग यानी कि खाना जो होता है, मैं भोग नहीं लगा सकते हैं तो क्या हम उनको ला सकते हैं? तो देखिए, आप लड्डू गोपाल को जब लाने लगे तो आपके मन का ये भाव रहना चाहिए कि मेरे लड्डू गोपाल एकदम बाल शिशु अवस्था में आ रहे हैं। जैसे कि हम तीन महीना और छः महीने के बच्चे को अन्न नहीं खिलाते हैं, वही भाव आपके अंदर रहना चाहिए। तो आप उस टाइम पे उनका दूध सेवा तो आपको देना पड़ेगा और फ्रूट का, फ्रूट, पंचमेवा, दूध सेवा, आप बिना अन्न का सेवा करें, उनका पूजा कर सकते हैं और उनकी सेवा कर सकते हैं। जितना आपको भोग लगाने का फल मिलेगा उतने ही आपको फल मिलेगा। आप जब सेवा करने लगेंगे ना तो आपकी सेवा अपने आप बढ़ जाती है। तो सब अपने भाव का ही होता है, ऐसा नहीं है कि अगर आप अन्न का भोग नहीं लगा पा रहे हैं तो आप सेवा नहीं दे तो ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है और ख़ुद का मानना है। अगर आप सबको सही लगे तो आप इस तरह से सेवा कर सकते हैं, क्योंकि पहले मैं लड्डू गोपाल का अन्न का सेवा नहीं देती थी, फिर धीरे धीरे मेरा सेवा बढ़ा है। पहले मैं दूध फ्रूट का ही लगाती थी, तो अब मैं सभी जन को उनके उनके स्थान पे सेट कर दूंगी, क्योंकि इनको इधर उधर रहना पसंद नहीं है और मुझे भी इन लोग को इधर उधर रख देती हूँ ना तो मुझे भी अच्छा नहीं लगता है। और ये मेरा श्री यंत्र है, यानी कि लक्ष्मी यंत्र है। इनको मैं कभी कभार स्नान कराती हूँ, उन्हें पोंछ के कलावा लपेट के रखती हूँ और धूप दीप दिखाती हूँ, क्योंकि ये लक्ष्मी यंत्र है तो इनको रोज़ स्नान नहीं कराना रहता है, ऐसा बोलते हैं। तो अभी मैं भोलेनाथ जी को भी एक कलावे का ही पोशाक पहना दूंगी और सभी भगवान जी को मैं ऊपर अभी बैठा के सेट करूंगी, क्योंकि अगर मैं सभी भगवान जी को आप सबको पोशाकें पहनाते हुए दिखा दूंगी ना तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। और आप सबको इस वीडियो को देख के ऐसा लगा होगा कि हमने जो लाइक के लिए बोलते हैं ना, कितना मेहनत लगता है, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है ये वीडियो बनाने में। और इस टाइम पे तो मैं कोई घर के बच्चे को पकड़ के रखी हूँ वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि कैमरे को आगे लाओ पीछे लाओ, ये सब करने में बहुत टाइम जाता है। फिर भी हम सोचते हैं कि कुछ चीज़ें ऐसे करें जिससे में से अगर आप सब एक भी चीज़ें सीख लिए ना तो हमारा वीडियो बनाना सफल हो जाता है। यानी कि जिसको नहीं आता है, बाकी तो ऐसा नहीं है हमसे भी स्पॉट वाले होंगे जो कि यूट्यूब पे नहीं है तो उनको कोई नहीं जान रहा है भले, तो बस मैं जो नहीं आता उनके लिए बोल रही हूँ। तो सभी का श्रृंगार उंगार हो गया, सब बैठ गए। अन्नपूर्णा माता का मैंने यहाँ पे चावल भी बदली कर दी हूँ और सभी को मैं इत्र लगा दे रही हूँ। राधा कृष्णा को अब मैंने अभी साइड में खड़ा करके रखी हूँ और इस इस टाइम पे मैं पूजा कर लूँगी और तिलक उलक लगाने के बाद फिर मैं खाना खाऊंगी, क्योंकि इस टाइम पे ढाई बज चुका है सुबह से लगने के बाद। तो मैं इनका श्रृंगार चालू करूँगी तीनों जन का, क्योंकि जैसा कि मैंने बोली थी आज ही मैं पूरा करने वाली हूँ। और आप सबको जो तीनों भगवान जी का श्रृंगार है ना, वो मैं इसी के जस्ट पीछे वो वीडियो डालने वाली हूँ। वो भी वीडियो बन चुका है, लेकिन एक साथ में डालती ना तो काफ़ी बड़ा वीडियो हो जाता है, इसके लिए मैंने इसमें नहीं डाली हूँ। तो यहाँ पे इनको अभी मैं दोपहर का पूजा समझिए कर रही हूँ। एक बार हो चुका था, मुनक्के वगैरह रख के इनको भोग लगा दी थी। फिर अभी स्नान कराने के बाद मैंने काजू का भोग लगा दी हूँ और अब इसी टाइम पे इनको भोग लगेगा अन्न का।
फिर मैं खाना खाने जाऊंगी। तो आप सबको मैं दर्शन करा दे रही हूँ। देखिए सभी का आप सब दर्शन कर लीजिए, सब नहा के बैठ चुके हैं। और बड़े वाले राधा कृष्णा माता रानी का भी श्रृंगार हो चुका है, लेकिन एक साथ में मैं वीडियो डालूंगी ना तो आप सब बोर हो जाएंगे बड़ा वीडियो देखने के लिए। तो श्रृंगार मैं अच्छे से दर्शन कराना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने रिपीट नवरात्रि वाला ही पोशाक पहनाई हूँ और उसमें थोड़ा बहुत चेंज की हूँ उनका, तो वो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। अगर आप सबको उनका श्रृंगार दर्शन करना है तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत फटाफट से कर दे, वीडियो को लाइक कर दे। जय माता की, राधे राधे।